Hi friends, welcome back to kitchen Darbar. आज हम DAHI KI KADHI या PAKODE WALI KADHI बनाने का तरीक़ा देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। DAHI KI KADHI के लिए हमें हमें चाहिए, यहाँ हमने हाफ Litre दही लिया है, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टीस्पून बेसन, चौदह से पंद्रह हरी मिर्च, आप यहाँ लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं, स्वाद अनुसार नमक, वन फोर्थ cup हरा धनिया और अदरक लहसुन का पेस्ट। सबसे पहले हम एक बॉल में दही लेकर इसे अच्छे से फेंट लेंगे और इसके सारे लम्स घोल लेंगे। अब हम इसमें दो गिलास पानी ऐड कर लेंगे। यहाँ हमने हरी मिर्चों को मिक्सी में डालकर इसे अच्छे से पीस लिया है और इसे भी ऐड कर देना है। अब हम इसमें अदरक लहसुन भी ऐड करेंगे और स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर लेंगे। अब हम इसमें हल्दी ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थ्री टीस्पून बेसन ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि बेसन के जो लम्स है वो अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए। अब हम इसमें वन टेबलस्पून हरा धनिया, वन टेबलस्पून करी पत्ता ऐड कर लेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे स्टोव पे रख देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे दो से तीन उबाल आने तक इसे पकाएँगे ताकि इसकी कंसिस्टेंसी अच्छे से गाढ़ी हो जाए। और बीच-बीच में हमें इसे अच्छे से स्टर करते जाना है। देखिए कढ़ी में उबाल आ गया है। अब हम इसे दूसरे उबाल आने तक अच्छे से पकाएँगे। याद रहे, फ्लेम हमेशा मीडियम टू लो ही रखना चाहिए।
ये देखिए हमारी कढ़ी में दूसरा उबाल भी आ गया है। अब मुझे इतनी ही कंसिस्टेंसी चाहिए, इसीलिए मैं अब इसे ऑफ़ कर दूँगी फ्लेम को। अब हम इसमें तड़के के लिए दो साबित लाल मिर्च, वन टे, टेबल स्पून करी पत्ता और यहाँ मैंने मेथी भाजी लिया, आप साबित मेथी भी ले सकते हैं और वन टीस्पून ज़ीरा। अब हम एक पैन में two table spoon oil add करेंगे, इसे अच्छे से हीट होने देंगे। इसके बाद अब हम इसमें ज़ीरा ऐड कर लेंगे और साबित लाल मिर्च और करी पत्ता ऐड कर लेंगे। इसके बाद हम हम इसमें हर, हरी मेथी डालेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे साबित मेथी भी यूज़ कर सकते हैं। तड़के को अच्छे से ब्राउन होने देंगे। देखिए हमारा तड़का अच्छे से ब्राउन हो गया है। अब इसे ऑफ़ कर देंगे फ्लेम को। अब इसमें पूरी कड़ी डालकर इसे अच्छे से तड़का दे देंगे। पकोड़े के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया है, आप जाकर वहाँ चेक कर लीजिए। अब हम इसमें PAKODE ऐड कर लेंगे। यहाँ मैंने प्याज के PAKODE ऐड किए हैं और इसे कढ़ी में अच्छे से डिप करना है।
इसके ऊपर डालियो।
अब इन पकौड़ों को दही में 10 मिनट तक छोड़ेंगे। इसके बाद इसे गर्मा गर्म चावल या रोटी के साथ सर्व कीजिए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल Kitchen Darbar को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
क्लिक कर क्लिक कर क्लिक कर।
Thanks for watching.